Namaskar Doston,
ये जिंदा है, ये जिंदा है, ये जिंदा है, ये जिंदा है, जिंदा है।
स्वागत है फिर से आपका चैनल पे। और ये वीडियो AFMC का पार्ट सिक्स है, जहाँ पे हम अलग अलग टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। पर मैं इससे पहले आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा। मुझे पता है काफ़ी लंबा समय हो गया है जब मैंने वीडियो मतलब वीडियो डाले हुए। लास्ट वीडियो मुझे लगता है उन्नीस दिन पहले मैंने डाला था, तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। हाँ, बीच में कुछ आ, मतलब थोड़ा बहुत काम भी हुआ था, पर ऐसा नहीं कि मतलब उतना इंपॉर्टेंट काम था कि मैं वीडियो नहीं डाल सकता था। That was मतलब वो बस आलस था इतना कि मैं नहीं कर पाया, और मैं उसके लिए आपसे माफ़ी चाहूँगा कि यार इतना समय लग गया। और पर हाँ, अब से मेरी वीडियोस रेगुलर रहने वाली हैं, क्योंकि आ, मतलब अब आ, वैसा कुछ भी नहीं है और मैंने थोड़ा आलस छोड़ने का भी तय किया है। तो I just hope आप सभी को एक बार नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं चाहूँगा कि आप इस नववर्ष उन सब चीज़ों को हासिल कर सकें जो कि आप चाहते थे कि आप अपनी ज़िंदगी में रखेंगे, है ना। जैसे कि अगर आप मेडिकल कॉलेज इस बार आपको NEET है तो आप NEET को फोड़ सके और आपका जो भी मन पसंद आपका मेडिकल कॉलेज आप वहाँ जा सके। और अगर अगले साल है तो इस साल आप उतनी कड़ी मेहनत कर सके ताकि अगले साल का NEET आपके लिए आसान हो जाए, और इस तरीके से। तो एक बार फिर से आप सभी से माफ़ी चाहूँगा इतना देर होने के लिए, पर अब से वीडियोस काफ़ी रेगुलर रहेंगी। ये AFMC का लास्ट पार्ट रहेगा जहाँ पे हम बेसिकली AFMC के सारे उसको कंप्लीट कर देंगे। मे बी नेक्स्ट वीडियो में मैं ये बताऊँगा कि अगर मैं AFMC में जाता हूँ तो क्यों जाऊँगा और अगर नहीं जाता हूँ तो क्यों नहीं जाऊँगा। तो एक ये वीडियो रहेगा, पर एक्सक्लूसिवली AFMC पे नहीं रहेगा। बेसिकली ये रहेगा कि मैं कौन सा कॉलेज सोच रहा हूँ ज्वाइन करने का, तो उस हिसाब से ये चीज़ें हैं। Uh, मैं तो मैं AFMC को शुरू करता हूँ। वैसे पहले मैं बस आपका एक मिनट चाहूँगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ से आपको रूबरू कराना है। uh, आपके सामने अभी एक इमेज जैसा कुछ खुला होगा जिस जो कि NCERT SciPods का है। NCERT SciPods क्या है? It's a podcast. इस पॉडकास्ट को मिलियोरिस्ट ने बनाया है। कौन है ये Meliorists? These Meliorists are Manjunath, Ayush and Prithvi, जहां आयुष मैं खुद हूँ। तो हम तीनों ने मिलकर इस पॉडकास्ट को डिज़ाइन किया है। ये पॉडकास्ट आपको काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म से मिल जाएगा, उसके बारे में एक डिटेल सेशन आपको बताता हूँ। बट इस पॉडकास्ट का बेसिक मतलब क्या है? इस पॉडकास्ट में इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के सारे समरी एक बहुत अच्छी तरीके से एक ऑर्डर्ड वे में record करके डाले गए हैं। उनकी ऑडियो रिकॉर्डिंग है और उसको हम तीनों ने आ, मतलब वहाँ पे पढ़ा है, ठीक है। इस अब आप पूछेंगे कि यार इसका क्या फ़ायदा है, हमारे पास भी समरी है, तो इसका प्रॉपर बेनिफिट्स या उसके क्या बेनिफिट्स है, इस किसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, इन सब चीज़ों को एक बहुत एक्सप्लेनेटिव वे में मंजूनाथ, जो कि इस मिलियोरिस्ट ग्रुप के आ, मतलब एक मेंबर हैं, उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है। तो मैं चाहूँगा कि आप उनके यूट्यूब चैनल पे जाएँ, पहले तो उनके चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि उनके कंटेंट्स बहुत अमेजिंग होते हैं। मैंने खुद भी उनके चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। उसके बाद आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, ठीक है। आई बटन पे आ चुका होगा, आप उस वीडियो को देखिएगा और उससे समझिएगा कि कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। पर मैं आपको बता दूं कि उस स्पॉटिफाई, आप पहले तो आप इस वीडियो को देख लिया, उसके बाद उनके पास जाइएगा, ठीक है।
पर हमको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि वो जो स्पॉटिफाई का मतलब स्पॉटिफाई पे बेसिकली है और उन्होंने समझाया भी स्पॉटिफाई पे, पर वो काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स पे है। मैं नीचे वेबसाइट डाल दूंगा जो कि उसके लिए है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं कौन से कौन से प्लेटफॉर्म्स पे हैं। और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही उनकी आ, वो पॉडकास्ट का मतलब वो जो उनका वीडियो है उसका भी लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हो। नहीं तो कमेंट बॉक्स में भी रहेगा, फर्स्ट कमेंट मेरा ही रहेगा, ठीक है। मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा उस पॉडकास्ट को सुनने से पहले ये कि आप उसको सुनिए और उसको आप रिवीजन वगैरह के लिए इस्तेमाल कीजिए, but please do not make it a direct way of preparing, ठीक है। उसको आप एक सप्लीमेंट्री ले सकते हैं, आप उसको ले सकते हैं एक हेल्प की तरह से, गाइड की तरह से, पर आप उसको अगर आप एक्सक्लूसिवली बस उसी पे निर्भर कर जाए कि यार मैं समरी सुनता रहूँ और कोशिश करूँ कि यार मेरा हो जाए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। That's not possible, क्योंकि उसके लिए उसको डिजाइन ही नहीं किया गया है। That's basically just for your revision. वो एक आपको एक अपर एज दे सकता है। और मैं उसको क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम पहले मैं भी उसको यूज़ किया करता था, ठीक है। मैंने सारे के सारे एपिसोड्स उसके सुने हुए हैं, uh, मतलब कुछ एपिसोड अभी भी मिसिंग है, वो मेरी गलती है, हमारी मतलब एक्सक्लूसिवली मेरी नहीं, हमारे कुछ मेंबर्स ने ऑलरेडी record कर रखा है, मैं ही थोड़ा पीछे छूटा हुआ था। तो इस वीकेंड वीकेंड तक हम पॉडकास्ट को कंप्लीट कर देंगे with all the chapters of 11th and 12th physics chemistry bio. तो stay tuned, आप जाके वहाँ पे उसको देख सकते हैं and you can watch the video to be you know very much to be well versed in how are you gonna use that. मैं बता रहा हूँ कि बहुत फायदेमंद होगा, अगर आपको फायदेमंद ना लगे तो जब आपका NEET हो जाए उसका जाके आप इस वीडियो पे जितनी चाहिए उतनी कमेंट सेक्शन में अभद्र टिप्पणियां कर सकते हैं, पर मैं चाहूंगा कि आप ऐसा ना करें क्योंकि आप एक जागरूक सब्सक्राइबर हैं, ठीक है। पर हमारी यही कोशिश है कि हम आपको कुछ बेहतर दे सके अपने चैनल के थ्रू, ठीक है। तो that was with this. Now we would start with the AFMC part 6। तो सबसे पहला जो विषय रहने वाला है जिस पर हम बात करेंगे वो है Discipline का। तो गाइस, जैसा मैंने बता रखा है, आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज या आर्म्ड फोर्सेस, उनकी बेसिस या बहुत बेसिक जो एक रिक्वायरमेंट होती है वो Discipline होती है, ठीक है। तो अगर आप में Discipline की कमी है किसी भी तरीके से तो आपको या तो वो इंटरव्यू में ही छांट देंगे, पर अगर फिर भी आपने वो कॉलेज वगैरह में आप अगर आप प्योरीफाई होकर आ गए और आपने देखा कि यहाँ के आपकी अगर डिसिप्लिनरी एक्शंस में कुछ भी कमी है तो they can be very you know strict consequences of it, जहाँ पे आपको वो लोग सस्पेंड कर सकते हैं, आपको कॉलेज से निकाल सकते हैं। उसके अलावा आपके ऊपर कुछ फाइनेंशियल चार्जेस भी लगाए जा सकते हैं, है ना, यानी मॉनेटरी तौर से पैसे वगैरह आपसे लिए जा सकते हैं, फाइन किया जा सकता है आपको। तो you should be very much strict with these things कि यार मैं Discipline uh, को किसी भी तरीके से ब्रीच ना करूं, Discipline के साथ या अनुशासन के साथ किसी भी तरीके से खेल ना खेला जाए और एक मतलब एक अनुशासन के साथ रहा जा सके उस जिंदगी में, है ना। देखिए, सबसे पहले आते हैं विद्यार्थी जीवन अनुशासन के साथ रहने के लिए ही बनाया गया, ठीक है। The very basics of student life is discipline. अगर आपके पास Discipline नहीं है तो आप एक अच्छे या सक्सेसफुल स्टूडेंट नहीं बन सकते हैं। गाइस, हम वापस अपने उस लोकेशन पे आ चुके हैं जहाँ से हम रिकॉर्डिंग करते थे। I just got the news कि यार यहाँ पे वो चीज़ें जो ढक ढक हो रही थी वो बंद हो चुकी है, तो हम वापस आ गए यहाँ पे। मतलब ये बगल वाले जो यहाँ पे रूम है वहाँ पे हो रही थी। तो now we are back at the position और अब हम uh, दूसरी टॉपिक पे बात करने वाले हैं which is Ragging, ठीक है। uh, नाउ मैं आपको एक बहुत सिंपल सी बात बता दूं जो कि एक बहुत ऑब्वियस है, वो ये है कि अगर Ragging होती है और आप उसमें पकड़े गए, यानी Ragging करते हुए, तो you will be expelled from the college, ठीक है। यानी अगर आप एक न्यू कमर हो, ऑब्वियसली आप न्यू कमर ही हो, मैं बता दूं कि इतना डरने की बात नहीं है। Ragging is strictly prohibited, not only in AFMC, in any college, ठीक है, कोई भी कॉलेज हो। मैं आपको बता दूं कि अलाउड नहीं होता Ragging. Ragging के लिए बाकायदा एक कमेटी बनाई जाती है, एंटी Ragging कमेटी, जो कि इन्हीं चीज़ों के लिए बनाई ही गई है कि Ragging ना हो, ठीक है। Ragging can be in different forms, जिसको इन्होंने प्रॉपर्ली हाईलाइट किया है, बता देता हूँ। Abusing, harassing, ill treatment, man handling, bullying etcetera. किसी भी तरीके से अगर आप ये चीज़ पता चल जाती है कि यार आप Ragging कर रहे थे या Ragging में इन्वॉल्व थे, तो आपको फंसाया जाता है, ठीक है, या आप पे कार्रवाई की जा सकती है, and there can be legal implications as well, जहाँ पर पुलिस तक को बुलाया जा सकता है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि Ragging is a cognizable offence, ठीक है। कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या होते हैं? कॉग्निजेबल मतलब बेसिकली वो चीज़ को कि पहचाना जा सके, जो कि काफ़ी ईजिली आइडेंटिफाइबल हो। तो जिस भी चीज़ को आप देख के बता सकते हो यार ये तो Ragging ही है, वो उस टाइप के ऑफेंस में आता है। मतलब ऐसा नहीं यार मजाक कर रहे थे, नहीं, अपने किसी को मतलब आपको Ragging के अलग अलग तरीके होते हैं ना। अगर आपको नहीं पता, बता दूँ कि एक बहुत अच्छी मूवी है टेबल नंबर 21, उसमें उस मूवी में आप एक्चुअली देख सकते हो कि क्या होता है Ragging and everything. Like that's a very great movie, Paresh Rawal की है, तो आप देख सकते हैं, एक बार आपको मजा आएगा वो वीडियो मतलब मूवी देख के मजा क्या आएगा, पता पता चल जाएगी Ragging क्या होती है। तो Ragging किसी भी फॉर्म में एंटरटेन नहीं की जाएगी और there can be legal implications. 28 May 2009 honourable supreme court of India में एक सिविल अपील नंबर 887, एक सिविल अपील हुई थी, इसका नंबर था 887, उसके अकॉर्डिंग ये रूल बनाया गया था कि these you know Ragging and all, this is actually a serious crime, ठीक है, और एक ऑफेंस है और इस पर आप पे केस वगैरह भी हो सकता है, पुलिस वगैरह बुलाई जाती है, ठीक है। तो this is an important point. And just to maintain the security, यार ये चीज़ें नहीं होती हैं, you know the child is safe and everything, आपके पेरेंट्स यानी आपके मम्मी पापा, आपके माता पिता और आपके सामने एक एफिडेविट फाइल करवाई जाती है। एफिडेविट क्या होती है? Affidavit is basically any kind of letter, जो कि एक प्रॉमिसिंग लेटर होता है कि यार मैं वादा करता हूँ, ठीक है। तो वो जो प्रॉमिसिंग लेटर है, ठीक है, उस लेटर को बेसिकली एफिडेविट जैसा कह सकते हो, वो साइन करवाया जाता है not only during the commencement but even after every term. जैसे मान लिया आपने फर्स्ट टर्म सेकंड खत्म किया, फर्स्ट टर्म के बाद सेकंड टर्म का स्टार्टिंग है, तो सेकंड सेमेस्टर शुरू होगा उससे पहले आपसे साइन करवाएंगे। मतलब हर साल का कंटिन्यूस में एक बार करवाया जाता है ताकि आपको याद रहे कि ना Ragging, मतलब ना आपको अगर आपकी Ragging हो रही तो आपको चुप बैठना है, ना ना ही आपको एक म्यूट स्पेक्टेटर रहना है, यानी बस देख रहे हैं कुछ करनी ना वो रहना है, ना ही आपको Ragging करनी है किसी भी तरीके से। अगर आप इस चीज़ों में मतलब you know participate करते हैं तो they can be you know consequences and the whole thing is क्यों करना है भाई, है ना, नहीं करते हैं, ठीक है। Now the third thing is health and recreation facilities. तो गाइस मैंने बहुत पहले बता रखा है कि आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेजेस से निकलने वाले लोग नर्स डॉक्टर ही नहीं, एक आर्म्ड फोर्सेस के डॉक्टर्स होते हैं and they are medical officers. तो जब आप ऑफिसर हो तो यार आपके पास एक पर्सनैलिटी होनी चाहिए। तो वो पर्सनैलिटी डेवलप करने के लिए अगर आप सिर्फ डॉक्टर ही हो तो आपकी क्या पर्सनैलिटी, मतलब और फिर मत हो जाना यार क्या कह रहा है वैसे नहीं, देखो डॉक्टर्स की खुद की पर्सनैलिटी है, डॉक्टर तो खुद ही में एक पर्सनैलिटी है, बट स्टिल मेरे कहने का मतलब है कि यार डॉक्टर्स हैं तो हैं यार, मान लीजिए कुछ भी और एक्स्ट्रा चीज़ें आए बोलने वगैरह का, को करिकुलर एक्टिविटीज़, इन सब चीज़ों में अगर आप पार्टिसिपेट करोगे तो पर्सनैलिटी में चार चांद लग जाते हैं, है ना, तो वो हो जाता है। तो इसके लिए वो आपके करवाएंगे, ठीक है, को करिकुलर एक्टिविटीज़ वगैरह everything is promoted and it is promoted you know so that the जो भी वहाँ पे स्टूडेंट्स वगैरह उनको हर चीज़ें आई वो हर चीज़ में रहे। ऐसा नहीं कि यार मतलब बस डॉक्टर ही रहेगा सिर्फ पढ़ते ही रहेगा, नहीं, हर चीज़ से चाहेंगे ताकि वो आप ऐसा नहीं कि यार सिर्फ you know पढ़ाई करते रहेगा, ठीक, किताबी कीड़ा नहीं बनना, आपको सब चीज़ से मतलब एक्सपोज करवाया जाएगा हर एक चीज़ से, ताकि आपको पता रहे कि यार इस पढ़ाई की ज़िंदगी के बाहर भी एक ज़िंदगी है जिसको हमें जीना है, सोसाइटी को जिसको हमें फेस करना है, उसके बारे में कुछ जानना ज़रूरी होता है।